नमस्कार, एक बार फिर हम आप सभी का हमारे आपके अपनी इस YouTube channel sports club official India के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर स्वागत करते हैं। सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। ये दीप उत्सव आप सभी का आनंदमय, मंगलमय और शुभदायी, सुखदायी और लाभदायक जाए, यही हम ईश्वर से कामना करते हैं। तो कल विश्व कप 2023 का चवालीसवां मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला गया और ये मुकाबला खेला गया इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच। यहाँ पर पाकिस्तान के लिए मौका था कि बड़े अंतर से जीतकर एक बड़े अंतर से बड़े मार्जिन के साथ, एक अच्छे नेट रन रेट के साथ यहाँ पर नॉकआउट मुकाबलों में पहुँचने का मौका था, सेमीफाइनल में जाने का मौका था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आ, पाकिस्तान के साथ तो पूरा उल्टा का उल्टा ही हो गया। कल इंग्लैंड ने टॉस जीता, पहले किया बल्लेबाजी करने का फैसला। बेन स्टोक्स की चौरासी रनों की शानदार पारी के चलते इंग्लैंड ने एक बड़ा लक्ष्य खड़ा किया, तीन सौ सैंतीस रनों का नौ विकेट के नुकसान पर तीन सौ सैंतीस रन बनाए। तो 50 ओवर में तीन सौ सैंतीस रन नौ विकेट के नुकसान पर बनाए और उसके जवाब में तैंतालीस दशमलव चवालीस एक सौ चवालीस रन ही बना सकी। तैंतालीस दशमलव तीन ओवर में ही एक सौ चवालीस रनों पर ढेर हो गई पाकिस्तान की पूरी टीम। यहाँ पर यदि हम देखें तो इंग्लैंड की तरफ से बेन स्टोक्स ने शानदार छिहत्तर गेंदों में चौरासी रन बनाए, जो रूट ने बहत्तर गेंदों में साठ रनों का योगदान दिया। डेविड विली ने भी शानदार नॉक अंत में फिनिशिंग टच दिया, पाँच गेंदों में पंद्रह रन दिए बनाए और साथ ही दस ओवर में छप्पन रन देकर तीन विकेट भी उन्होंने चटके, तो उन्हें मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया, man of the player of the match का अवार्ड दिया। हरिस राव दस ओवर चौंसठ रन तीन विकेट उनको मिले। आ, उसके अलावा जॉनी बेयरस्टोक्स इकसठ रन इकसठ गेंदों में उनसठ रन बनाए। शाहीन अफरीदी दस ओवर में बहत्तर रन दो विकेट, मोहम्मद वसीम दस ओवर में चौहत्तर रन दो विकेट और माफ़ कीजिए थोड़ा सा स्कोरिंग में गड़बड़ हुआ था, तैंतालीस दशमलव तीन ओवर में दो सौ चवालीस पर सिमटी थी, दो सौ चवालीस रनों पर ढेर हो गई थी पाकिस्तान की टीम। डेढ़ सौ रनों पर बहुत जल्दी जल्दी लगभग लगभग चार पाँच विकेट बहुत जल्दी गिर गए थे, आ, लेकिन दो सौ चवालीस रनों पर ढेर हुई पाकिस्तान की पूरी टीम और तिरानवे रनों से यहाँ से आप कर लीजिए छप्पन और उसके अलावा सैंतीस जोड़ दीजिए, छप्पन और सैंतीस कितने होते हैं, तिरानवे। तिरानवे रनों से इस मुकाबलों से इस मुकाबले को इंग्लैंड ने जीता। एक बड़े मार्जिन से इंग्लैंड ने जीता, जहाँ पर बड़े मार्जिन से जीतना था पाकिस्तान को, लेकिन बड़े मार्जिन से जीता इंग्लैंड ने। और इंग्लैंड ने जीता और इंग्लैंड ने ये भी सुनिश्चित कर दिया कि हम चैम्पियंस ट्रॉफी खेलेंगे। चैम्पियंस ट्रॉफी जो आने वाली है, वहाँ पर ऐसा लग रहा था कि इंग्लैंड भाई टॉप आठ से जाएगी क्या, टॉप आठ से नीचे जाएगी तो भाई इंग्लैंड चैम्पियंस ट्रॉफी से भी बाहर हो जाएगी, लेकिन टॉप आठ में इंग्लैंड बनी हुई है और चैम्पियंस ट्रॉफी में इंग्लैंड खेलेगी। तो पाकिस्तान को तिरानवे रनों से हार का सामना करना पड़ा। डेविड विली ने 10 ओवर में छप्पन रन दिए, तीन विकेट लिए। इंग्लैंड की बल्लेबाजी तो हम आपने, हम आपको बताया, हमने आपको बताया। पाकिस्तान की भी बल्लेबाजी देख लेते हैं, सर्वाधिक रन स्कोरर कौन रहे पाकिस्तान की तरफ से। मोहम्मद रिजवान 36 रन, आगा सलमान इक्यावन रन, आ, उसके अलावा किंसन को दो विकेट, आदिल रशीद दस ओवर पचपन रन, उनको भी दो विकेट, आ, केंसन को दो विकेट जैसे कि मैंने कहा, और बाबर आजम अड़तीस रन पाकिस्तान की तरफ से बनाने में कामयाब है। पैंतालीस गेंदों का सामना किया था, पैंतालीस गेंदों का ही सामना करके आगा सलमान ने इक्यावन रन जड़े। वहीं छत्तीस रन आ, जो कि इक्यावन गेंदों का सामना करके जोड़े थे यहाँ पर मोहम्मद रिजवान ने, और डेविड विली तीन विकेट। तो ये था पूरा सारांश, जो कि अब यही कहा जाएगा कि पाकिस्तान हुआ वर्ल्ड कप 2023 से बाहर और सेमीफाइनल के लिए चार टीमें चार टीमें हुई तैयार। तो पाकिस्तान आखिरकार हुआ विश्व कप 2023 से बाहर, सेमीफाइनल के लिए चार टीमें हुई तैयार। हो गई वो चार टीमें फाइनल, जो कि जिनके बीच होगा सेमीफाइनल। चार टीमें भारत, दक्षिण अफ्रीका, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया। तो भारत न्यूजीलैंड भिड़ेगी पंद्रह तारीख को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में, दो बजे ये मुकाबला शुरू होगा। सोलह सोलह तारीख को भिड़ेगी ईडन गार्डन में, कोलकाता के ईडन गार्डन में दक्षिण अफ्रीका बनाम ऑस्ट्रेलिया, ये दूसरा सेमीफाइनल। और फिर इन दोनों सेमीफाइनल पंद्रह और सोलह के बीच में जो भी टीमें जीतेगी पंद्रह तारीख को और सोलह तारीख को, वो टीमें जाएगी उन्नीस तारीख को फाइनल के लिए अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। तो पंद्रह तारीख को जो टीमें सबसे पहले, जो टीम जीतेगी वो सबसे पहले अहमदाबाद जाएगी और सोलह तारीख को फिर जो टीम जीतेगी वो भी टीम अहमदाबाद जाएगी। तो अब देखना होगा भारत और न्यूजीलैंड के बीच जो मुकाबला होगा पंद्रह तारीख को, वहाँ पर कौन जीतता है, क्योंकि पिछले बार जब इंग्लैंड में विश्व कप खेला गया था 2019 में, जहाँ पर न्यूजीलैंड ने भारत को हराकर भारत को बाहर का रास्ता दिखाया था। अब फिर भारत न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में आमने सामने विश्व कप 2023 में, लेकिन यहाँ पर भारत अपने गढ़ पे खेल रहा है। ये भारत का गढ़ है, ये भारत का किला है, ये भारत का अपना देश है, यह अपनी ज़मीन है। तो अपनी धरती पर अब भारत न्यूजीलैंड को कैसे हराती है, यह अब भारत पर निर्भर है, भारतीय प्लेयर्स पर निर्भर है। उसके बाद <clears throat> उसके पहले यहाँ पर यदि हम देखें तो आज 12 तारीख 2023, जहाँ पर विश्व कप 2023 का छियालीसवां मुकाबला खेला जाना है भारत और नीदरलैंड के बीच। और दीपावली के समय पर ये पहली बार विश्व कप का ये मुकाबला हो रहा। इससे पहले विश्व कप में मुकाबला नहीं हुआ। उन्नीस सौ सतासी और उन्नीस सौ बानवे में भारत आमने सामने भारत ने मुकाबले खेले हैं। ये ऐसा यदि हम देखा जाए तो ये तीसरी बार आमने सामने भिड़ रहे हैं न्यूजीलैंड, नीदरलैंड और भारत दीपावली के शुभ अवसर पर। लेकिन यहाँ पर विश्व कप में पहली बार दीपावली में आमने सामने भिड़ रही है। माफ़ कीजिए, इकतीस साल के लंबे इंतज़ार के बाद, यानी कि तीसरी बार, इससे पहले दो बार भारत जो मुकाबले खेले हैं, जो भी जिसमें से एक वर्ल्ड कप ही था, तो वर्ल्ड कप में ये दूसरी बार खेल रही है भारत। लेकिन 31 साल के बाद पहली बार दीपावली के पर्व में, दीपावली के पावन इस पावनमय त्यौहार में भारत इकतीस साल के बाद पहली बार यहाँ पर मुकाबला खेल रहे खेल रही है अपने देश में, वो भी वर्ल्ड कप का। तो 31 साल के लंबे इंतज़ार के बाद दीपावली के शुभ अवसर में यहाँ पर भारत ये मुकाबला खेल रही है नीदरलैंड और भारत के बीच, जो आज एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेला जाएगा। तो चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल में यदि आप नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, नोटिफिकेशन को ऑल से सेट करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो आपको सबसे पहले देखने मिले। Thank you so much.